Hello everyone, welcome again आज की वेडियो में हम यहां पर education की cutoff discuss करेंगे education की अगर बात करें तो unreserved की cutoff high गई है कितने marks पर 200, 18 marks पर तो कुल मिलाकर question की बात करें तो 109 question पर काफी high cutoff गई है education की ठीक 218 marks लाने काफी tough हो जाते हैं अब paper easy था, moderate था, कैसा था, यह कहपाना अब मुस्किल है तो cutoff के हिसाब से तो ऐसा लग रहा है कि paper क्या है इस बार थोड़ा हलका full कर रहा होगा इसलिए cutoff high गई है बाकी education वाले बता सकते कि exam कैसा आया था easy था, moderate था, या फिर hard category में था ठीक है, इसके बाद अगर बात करें OBC non creamy layer की तो यहां भी 103 question पर EWS की 104 question पर means 208 marks पर SC की 95 question यानि 190 marks पर J-RF है ST का J-RF 192 पर है, SC से यहां पर ज्यादा है ठीक है, तो यहां पर 96 question पर है और 19 J-RF के लिए selected हुए है, यह candidates की संख्या की कितने candidates J-RF के लिए selected हुए है 104 general में 106 OBC non creamy layer में 28 CWS में 35 SC में 19 ST में ठीक है यह PWD की cutoff है 192 यह general UR unreserved में है PWD, VI का मतलब visually, HI का मतलब hearing, LM का मतलब locomotor ठीक है यह अलग-अलग categories होती है PWD में तो उसके according यहां पर cutoff दी है, यह OBC के PWD है ठीक है, यह SC के PWD है, इनकी cutoff अलग गई है, ST के PWD अलग है और EWS के PWD अलग है, सबकी cutoff यहां पर अलग-अलग गई है वहीं अगर बात करें net की, तो net में 190 question पर unreserved category का क्या है, net हुआ है और यहां पर 172 number पर यहां पर OBC non criminal का, यहां पर 190 marks पर unreserved का, 170 पर EWS का net, 158 पर SC का net, 158 पर ST का net और यह बाकी PWD की categories हैं, तो PWD वाले जिस category में हो, HI में, यह VI में, यह LM में, यह OD and AO में और जो main category है, unreserved, OBC, SC, ST, EWS, तो उसके according अपनी cutoff यहां पर देख सकते हैं admission to PhD only में, 162 unreserved, 148 OBC non criminal, 142 EWS, SC, 138, ST, 140 और यह PHK हैं, 110, 108, 134, 110, 106, यहां कोई candidate नहीं है, 126, कोई candidate नहीं, 106, कोई candidate नहीं है 116, 108, 106, 112, तो minimum cutoff जो गई है, यहां पर अगर देखें, तो minimum cutoff 106 ही लग रही है 106 minimum cutoff है, तो अगर 53 questions सही हुए है, 1500 में से, तो उनका यहां क्या हुआ है admission to PhD only में हुआ है, ठीक है, तो इसे वीडियो में इतना ही, यहां पर हमने education की बात की है next video में किसी और subject की cutoff लेकर आएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद